Hello friends, welcome to my YouTube channel englishwithmaya. And कैसे हैं सभी लोग? आई होप अच्छे होंगे फ्रेंड। तो फ्रेंड हमारी सीरीज चल रही है English literature की, जिसमें हम लोग पढ़ रहे हैं 800 क्वेश्चन की सीरीज को, जिसमें हम लोग डेली के 50 क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर रहे हैं। जो कि ये जो प्रैक्टिस है फ्रेंड्स हमारे एग्ज़ाम जैसे कि E M R T G T, T G T P G T, U P T G T P G T, D triple S B, Bihar, इस सब के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। ओके, जैसे जो बिहार सेवेंथ फेज का जो एग्ज़ाम मतलब कि जो वैकेंसी आई है वो उसके लिए भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। ओके, तो आप लोग इससे जुड़ना बिल्कुल मत भूलिए और पूरी क्लास एंड तक देखा करें। तो चलिए फ्रेंड्स, आज तक हम लोगों ने 650 क्वेश्चंस को पढ़ मतलब प्रैक्टिस कर चुके हैं। हम लोग आज 651 से क्वेश्चन को पढ़ेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स क्लास को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। तो चलिए फ्रेंड्स आज हम लोग देखते हैं 651 से क्वेश्चंस को। Why didn't Alexander Pope attend? Alexander Pope ने क्यों नहीं अटेंड किया? क्या एन English यूनिवर्सिटी, मतलब कि English यूनिवर्सिटी में अलेक्जेंडर पोप ने क्यों अटेंड नहीं किया? He live in Italy until the age of 27, या फिर अस्थमा, हेडेक्स एंड स्पाइनल, या फिर deformity made him an invalid, या फिर ही वाज ए कैथोलिक, वो कैथोलिक थे and therefore forbidden from attending, and he just wasn't bright enough. So right option friends बन जाता है सी। ओके, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चंस को। देखिए Alexander Pope coined many a modern day cliche, है ना। आ, ये टर्म दिया है अलेक्जेंडर पोप ने, cliché, which of the following did not originate with him. वो किस चीज़ को ओरिजिनेट मतलब कि फॉलो नहीं करता है। To err is human, to forgive divine, let not the sun go down upon your wrath, या फिर a little learning is a dangerous thing, या फिर fool rush in where angels fear to tread. So right option B बन जाएगा friends, let not the sun go down upon your wrath, इसको ये फॉलो नहीं करता, कौन सा क्लीचे टर्म। ओके, चलिए देख लेते हैं next one. John Dryden wrote Absalom and Achitophel. जो जॉन ड्राइडन थे उन्होंने लिखा है Absalom and Ahithophel work. Who was Ahithophel historical, historically speaking? इसमें जो एस्ट्रोफ-, एस्टोफेल हैं वो कौन है? ठीक है, किंग डेविडसन है, ए जज ऑफ इजराइल है, या फिर बातसेबा फर्स्ट हस्बैंड या एब्सालम एडवाइज़र है। तो ये एब्सालम जो है, एब्सालम के क्या है, एडवाइज़र है। कौन? एस्टोफेल। ओके, देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चन को। Who did Dryden ड्राइडन कौन थे? क्या यूज एब्सालम टू रिप्रेजेंट, जो एब्सालम को रिप्रेजेंट किया है किसके रूप में? एलोगेरिकी के रूप में, एलोगेरिकली इन हिज सटायर, किसमें? अब्सालम एंड एस्टोफेल में। द ड्यूक ऑफ मॉनमाउथ है या फिर चार्ल्स सेकेंड है, अर्ल ऑफ शैफ्सबरी है या फिर क्रॉमवेल। सो राइट ऑप्शन बन जाता है friends A, the Duke of Monmouth. देख लेते हैं next one, complete this famous quote by John Dryden. John Dryden द्वारा ये फेमस कोट दी गई है, who think too little and watch who talk too. आगे फिल इन द ब्लैंक्स इसको भरना है। क्या ऑफ्टन हो सकता है कि लॉन्ग, मच या फिर टू। यहाँ पे हु टॉक टू मच हो जाएगा। Okay, so right option C बन जाएगा। देख लेते हैं नेक्स्ट वन, व्हाट पो पोयम, हाँ, what Pope poem begins in these deep studies and awful cells where, where heavenly pensive contem-, हाँ, contemplation dwells and ever musing melancholy reigns. What means this tumult in a vestal veins? Eh, इन वेस्टल वेंस में tumult की मीन्स क्या है? द रेप ऑफ लॉक है, सॉलिट्यूड एंड ओड है, डंसियड है या फिर, एम, एलोइजिया टू एबलार्ड है। सो राइट ऑप्शन डी बन जाता है, एलोइजिया टू एबलार्ड है। ओके, देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चंस को। देखिए, Pope made money by selling subscription to his translation of this classical epic. The Bhagavad Gita या फिर B the Odyssey, the Iliad या फिर the Aeneid. So right option C बन जाता है the Iliad. Okay, this famous new classical poet wrote on perform theme such as a death, है ना, but he also had a lighter side. He once wrote on ode to a cat drowned in tub of goldfishes. Alexander Pope, William Quince, Thomas Gray या फिर Ben Jonson. So right option friends बन जाता है सी, थॉमस ग्रे। ओके, देख लेते हैं next one. His two Pantheist is considered to be one of the primarily text of the new classical movement. Sir John Denham, Ben Jonson, Thomas Carew या फिर John Dryden. So right option B बन जाता है बेन जॉनसन। ओके, देख लेते हैं next one.
Sir John Denham commemorated this poet, referring to him as old Chaucer who, like the morning star, uh, descend to the seats so that darkness again the ages invades. किसके बारे में, ए, मतलब सर डेनहम ने कमेमोरेट किया गया है किस पोएट के बारे में? William Shakespeare, John Donne, Abraham Cowley या फिर ये John Dryden. So right option C बन जाता है, अब्राहम काउली के बारे में ये बात कही है। ओके, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चंस को। What mock epic begins, mock epic जो बिगन मतलब उसकी स्टार्टिंग हुई थी किससे? What dire offence from amorous cases springs, what mighty contests rise from trivial things. Dryden की मॉक फेल्कोन से या फिर पोप्स के the rape of the lock से या फिर पोप के द डेंसियर से या फिर ड्राइडन की अब्सालम एंड एस्टोफेल से। तो मॉक एपिक की स्टार्टिंग हुई थी अलेक्जेंडर पोप की the rape of the lock से। सो राइट ऑप्शन बी बन जाएगा। देख लेते हैं नेक्स्ट उन क्वेश्चंस को। When the parliament controlled by the Puritans took power in England, one of the acts that greatly influenced, uh, literature of the, that time was the closing of the theatre, the return of the things, King Arthur dead या फिर King to exile. So right option A बन जाएगा, the closing of the theatre. जब थिएटर क्या हुए थे, क्लोज हुए थे। ओके, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन। हु रोट, किसने लिखा reader I married him? Jane Austen ने, चार्लोटी ब्रांटी ने, एडिथ व्हार्टन ने, एमिली ब्रांटी ने। सो राइट ऑप्शन बी बन जाता है चार्लोटी ब्रांटी ने। ओके, देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चंस को। हु रोट, किसने लिखा things fall apart the centre can not hold? William Butler Yeats ने, जेम्स जॉयसी ने, थॉमस मोर ने, एडगर एलन पोए ने। सो राइट ऑप्शन फ्रेंड्स बन जाता है ए, विलियम बटलर ईट्स ने। ओके, ये लिखा है। देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चंस को फ्रेंड्स। देखिए, in which work do you read, किस वर्क को, अ, तुमने पढ़ा है? Things fall apart the centre can not hold. Okay, देख लेते हैं। देखिए, the Canterbury Tales, Dark Angel, the Wild Son of Quilly या फिर the second coming. So right option friends बन जाता है डी, द सेकंड कमिंग। देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चंस को। Who wrote beauty is truth truth beauty, ये किसने लिखा है? Beauty is truth and truth beauty. John Keats ने, विलियम शेक्सपियर, सैमुअल बटलर या फिर Samuel Taylor Coleridge. So right option A बन जाता है, जॉन कीट्स ने लिखा है। ओके, देख लेते हैं next one. In which work, किस वर्क में डू यू रीड आपने पढ़ा है beauty is truth beauty?
एडोनिस में, ब्राइट स्टार में, ode on a Grecian La Belle Dame sans Merci. तो आपको पता है ये लाइनें हैं ode on a Grecian urn की। Okay, beauty is truth, truth beauty. देख लेते हैं नेक्स्ट वन। हु रोट, किसने लिखा in Xanadu did Kubla Khan a stately pleasure dame decree? Samuel Taylor Coleridge ने, रॉबर्ट ब्राउनिंग ने, कीट्स ने या फिर विटमैन ने। सो राइट ऑप्शन फ्रेंड्स बन जाता है ए कॉलरिज ने। किसने कहा है? कॉलरिज ने। देख लेते हैं next one. In which work do you read, किस वर्क में आपने पढ़ा है? In Xanadu do Kubla Khan stately pleasure dame decree, Kubla Khan, Hellas, the Phoenix and the Turtle, the Castaway. So right option A बन जाता है फ्रेंड्स, कुबला खान में। ओके, देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चंस को। A side note, which drug substance was Samuel Coleridge Taylor Coleridge addicted to? Okay, heroin, cocaine, alcohol या फिर opium. So right option D बन जाता है फ्रेंड्स, वो क्या था? Opium. Who wrote I would prefer not, किसने लिखा आई वुड प्रेफर नॉट? एक minute, I would prefer not to Edgar Allan Poe, Herman Melville या फिर थॉमस ग्रो या फिर ग्रे या फिर Henry David Thoreau. So right option B बन जाता है हरमन मेलविले। ओके, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन। हु रोट, किसने लिखा there can be no freedom beauty about a home life that depends on borrowing and डेप्ट? हेनरी डेविड थोरो या फिर बेंजामिन फ्रैंकलिन या फिर रॉबर्ट ब्राउनिंग, हेनरिक एब्सन। तो इस किसने लिखा है? हेनरिक एब्सन ने लिखा है। सो राइट ऑप्शन डी बन जाएगा। देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चंस को। In which work do you read, किस वर्क में आपने पढ़ा है क्या? There can be no freedom और beauty about home life that depends on borrowing डेप्ट। मतलब ये जो वर्क है किसने लिखा और किस वर्क में लिखा है, ठीक है। तो ये Doll's House, Rider to Sea, Handful of Dust, the Fatal Curiosity. So right option A बन जाता है डल्स हाउस। ओके, तो देखिए एक क्यू-, मतलब एक ही क्वेश्चन के दो आंसर मिल रहे हैं, किस वर्क में लिखा गया और किसने लिखा, तो दो क्वेश्चन बन, बनते जा रहे हैं। ओके, हु रोट, किसने लिखा my name is Ozymandias king of kings, look on my works ye mighty and despair? Lord Byron, P B Shelley या फिर, अ, विलियम वर्ड्सवर्थ या फिर एमिली डिकिंसन। तो ये लिखा है किसने? पीबी शैले ने, पर्सी बेस शैले जिसे बोलते हैं। Okay, so right option B बन जाएगा। देख लेते हैं next one. In which work do you read, किस वर्क में आपने पढ़ा है? My name is Ozymandias king of kings, look on my works ye mighty and despair, the man of feeling, in memoriam, song to Ella, Ozymandias. तो इसका राइट ऑप्शन क्या बन जाएगा friends? Ozymandias. So right option D बन जाएगा। ओके, देख लेते हैं next one, who wrote that's my last duchess painted on the wall looking as if she were alive. किसने लिखा है that is my last duchess painted on the wall looking as if she were alive? Lord Byron ने, ऑस्कर वाइल्ड ने, या फिर हम्म, या फिर रॉबर्ट ब्राउनिंग ने, या फिर विलियम वर्ड्सवर्थ ने। तो लिखा है किसने? रॉबर्ट ब्राउनिंग ने। सो राइट ऑप्शन सी बन जाएगा। देख लेते हैं next one, in which work do you read? किस वर्क में आपने पढ़ा that's my duchess painted on the wall looking as if she were alive? हाँ, Peripheral lover, my last duchess, the love song of J Alfred Prufrock, Fra Lippo Lippi. So right option B बन जाएगा, माई लास्ट डचेस का ये लाइनें हैं। ओके, देख लेते हैं नेक्स्ट वन, हु रोट, किसने लिखा I have measured out my life with coffee spoons? William Carlos Williams या फिर T S Eliot, Ernest Hemingway या फिर Hart Crane. So right option B बन जाएगा टी एस इलियट। ओके, देख लेते हैं next one, in which work do you read? किस वर्क में ए, आपने पढ़ा I have measure out of my life coffee spoons, love song of J L J Alfred Prufrock, sonnet from the Portuguese prelude या फिर the last decalogue. So right option A बन जाता है love song of J Alfred Prufrock. देख लेते हैं next question, a classic book is usually one that possesses what equality? It has universal appeal, it can stand the test of time, it makes connection, all of above. So right option D बन जाता है ऑल ऑफ एबव। ओके, चलिए देख लेते हैं next one, a tale of two cities by Charles Dickens involves which two cities? London and Rome, Paris and Rome, London and Paris. So right option C बन जाएगा लंदन एंड पेरिस। ओके, चलिए देख लेते हैं next one, the catcher in the rye takes place in what city? कौन सी सिटी थी? न्यूयॉर्क सिटी, स्टैनफोर्ड, कनेक्ट, हाँ, कनेक्टिकट या फिर फिलाडेल्फिया, पेंसिल्वेनिया या फिर बोस्टन का Massachusetts. So right option A बन जाएगा New York city. Next question, which book, which book was not written by Jane Austen? कौन सी ऐसी बुक है जो जेन ऑस्टन द्वारा नहीं लिखी गई है? सेंस एंड सस्पेंसिबिलिटी या फिर ए, ये तो इसमें है sense and sensibility, Emma, pride and prejudice, Mansfield Park. So right option A बन जाता है सेंस एंड सेंसिबिलिटी।
What is Shakespeare's longest play? Longest मतलब कि शेक्सपियर का कौन सा लॉन्गेस्ट प्ले है? Taming of the Shrew, Romeo Juliet, Midsummer Night Dream, Hamlet. तो आपको पता है टी एस इलियट के अनुसार जो, अ, शेक्सपियर का लॉन्गेस्ट प्ले माना गया है वो है हैमलेट। देख लेते हैं next one. The poem the battle of the Maldon celebrates events which took place, place the seven, मतलब कि tenth century, but who was it between? Danish and English, Dutch and English, Norman and English या फिर French and English. So right option A, Danes and English. The Faerie Queene was written by during the reign of which monarch? किस मोनार्च के समय, अ, फेरी क्वीन लिखी गई थी? James first, Mary Tudor, Elizabeth Tudor या फिर Henry seven. So right option C बन जाता है फ्रेंड्स, एलिजाबेथ ट्यूडर के रेन शासनकाल में। Becky Sharp was the heroine in which novel? किस नॉवेल की हीरोइन है Becky Sharp? Vanity Fair, Sense and Sensibility, Pride and Prejudice, Mansfield Park. So right option A बन जाएगा, वेनिटी फेयर हो जाएगा। ओके, देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चन को। देखिए, how many children were there in Bronte family? कितने ब्रॉन्टी फैमिली में कितने बच्चे थे? 3, 4, 5, 6। तो वो थे 4। कितने थे? 4। देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चंस को। Who compose the prelude? Prelude को किसने कंपोज किया था? कॉलरिज ने, वर्ड्सवर्थ ने, शेक्सपियर या फिर विलियम ब्लैक ने? सो राइट ऑप्शन पता हो जाएगा फ्रेंड्स, आपको पता ही होगा, विलियम वर्ड्सवर्थ ने लिखा था द प्रिल्यूड। इनकी क्या थी ये? ऑटोबायोग्राफी थी। Who is term as the morning star of Renaissance? Morning star of Renaissance term किसने दिया था? स्पेंसर, जॉन गोवर, चौसर या फिर England. So right option C बन जाता है चौसर। देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चन को। Who began the tradition of revenge play? George Peele, Samuel Daniel, Phineas Fletcher, Thomas Kyd. So right option friends बन जाता है डी, थॉमस कीड। ओके, देख लेते हैं next one question. How many lines are there in a sonnet? Sonnet में कितनी लाइनें होती, होती हैं? 10, 16, 14, 22। आपको पता है सनेट में 14 लाइन्स होती हैं। Okay, what were the names of the two feuding families in Romeo and Juliet? Romeo and Juliet में टू फेडिंग फैमिलीज का क्या नाम था? Capulet and Montague, Bres, हाँ, Breslow and Fletcher, Fouche and Broadside, Dobson and Harley. So right option A बन जाता है Capulet and Montague. Which bird did the ancient mariner kill? Seagull या फिर अल्बेट्रोस, हमिंग बर्ड या फिर क्रो। तो वो था अल्बेट्रोस। ओके, देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चंस को। What was the name of the Bronte sisters only brother? Anderson, Branwell, Richard या फिर पियर्सन। सो राइट ऑप्शन बन जाता है बी, ब्रैनवेल। ओके, देख लेते हैं next one. In which country was Jane Austen born? Sussex, Hampshire, Yorkshire, Norfolk. So right option B बन जाता है Hampshire. Okay, in which Dickens novel does Pip appear? Bleak House. Pip जो है डिकेंस के नॉवेल का कौन से नॉवेल का ये कैरेक्टर है Pip? Bleak House, Great Expectation, a Tale of Two Cities, Pickwick Papers. So right option B बन जाता है फ्रेंड्स, ग्रेट एक्सपेक्टेशंस का है। ओके, देख लेते हैं next one. Which of the following English groups were supportive of the French Revolution during the its early years? Tories, Republicans, Liberals, Radicals, both C and D. So right option C and D, Liberals and Radicals. Which statement about invention during the Industrial Revolution are true? Hand labor because less common, या फिर, uh, with the invention of power driven machinery, या फिर Velcro replace buttons and shapes, या फिर steam and oppose wind, water and primary source of, uh, power, या फिर, uh, the invention of textile processing machines mark of the end industrial revolution. So right option A and C हो जाएगा। ओके, देख लेते हैं आज का last question. What was, what is the name of, name for the process for dividing land into privately owned agriculture holding? Partition, segregation, enclosure, division या फिर सब्ट्रैक्शन। सो राइट ऑप्शन सी बन जाता है इनक्लोजर। तो ये थी फ्रेंड आपकी टॉप 50 क्वेश्चन की प्रैक्टिस जो कि आज हम लोगों ने पढ़ ली है। टॉप 50 क्वेश्चन 651 से लेकर के 700 तक। तो कैसी लग रही क्लास फ्रेंड, आप कमेंट्स बॉक्स में अपना फीडबैक जरूर दिया करें। ओके, और सेशन को लाइक तो बिल्कुल करना मत भूलें। ओके, लाइक कर दिया करें और अगर आप चैनल में पहली बार एंटर कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें और अपने फ्रेंड तक शेयर जरूर किया करें। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम लोग क्लास को ओवर करेंगे। Thank you so much.